नमस्कार, निउस्डूम पोस्ट में आप सभी का स्वागत है फिल्म पठान को लेकर लगातार बातचीच चल रही है और अब क्योंकि इंट्रिव्यू का सिल्सला शुड़ो हो चुगा है डिरेक्टर सिधात आनंद ने एक और खुला सा किया है यहां हम इसी बारे में बताने वाले है डिरेक्टर सिधात आनंद ने अपनी आने वाली फिल्म फाइटर पर जिक्र किया है पिंक विला की रेपोर्टर की तरब से जब सिधार्थ आनंद से उनकी आने वाली फिल्म फाइटर के विशे में पूछा गया तो ज्यादा कुछ बताने से तो निर्देशक सिधार्थ आनंद बचते वे दिखाई दिये लेकिन उन्होंने ये जरूर कहा कि जिस तरह से पठान फिल्म को सफलता मिली है फाइटर फिल्म इससे कहीं और ज्यादा बेहतरीन होने वाली है डिरेक्टर सिधार्थ आनंद अपने इंटर्विव में कहते हैं फाइटर एक ऐसी फिल्म है जो एक अलग तरह की फिल्म है और मैं बहुत खुश हूँ कि पठान के बाद फाइटर मेरी अगली फिल्म है क्योंकि पठान ने एक्शन के मामले में एक मानक बना दिया है वहीं फाइटर इस मामले में उससे पूरी तरह से अलग है रितिक रोशन की fighter film पठान से बिलकुल ही भिन है दर्शकों ने इससे पहले भारत में fighter film के जैसा कुछ और नहीं देखा होगा यह ऐसा कुछ है जो हम पहली बार करने जा रहे हैं हम उसे बड़े इस तरवर बनाने जा रहे हैं fighter film की release date के बारे में उन्होंने कोई खुलासा नहीं किया लेकिन वो 25 जनवरी और 2 अक्टूबर के अलावा दूसरी date पर भी विचार कर रहे हैं आपको बता दें war film 2 अक्टूबर को और पठान film 25 जनवरी को release हुई थी fighter film 2024 में सुधात आनंद की release होने वाली अगली film है रितिक रोशन के बारे में बात करते हुए director ने कहा रितिक रोशन जिस तरह से सेट पर चलते हैं अपने आप ही वहाँ पर एक चमक आ जाती है वह अच्छे दिखते हैं साथ ही साथ वह हमारे काम को भी आसान कर देते हैं हमें बस रितिक रोशन के चलने की style को कैमरा में कैद करना होता है अगर आपको ये वीडियो पसंद आयो तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें कॉमेंट बॉक्स पर अपनी राय दें धन्यवाद